Hello students, यहाँ पे हम लोग प्रोजेक्ट डिस्कस कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री का प्रोजेक्ट, आपका investigatory project जो आपको बोर्ड एग्जाम्स में आपको बनाना रहता है। तो इससे पहले हम लोग तीन प्रोजेक्ट डिस्कस कर चुके हैं। एक कोका कोला वाला हमने डिस्कस किया था, एक फूड के अंदर कंटामिनेशन एडल्ट्रेंट्स वाला हमने डिस्कस किया था, और इसके अलावा एक हमने पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड के ऊपर बनाया था थर्ड प्रोजेक्ट। अब ये हमारा फोर्थ प्रोजेक्ट है जिसका टॉपिक हमारा रहने वाला है, एक तो ये केमिस्ट्री का प्रोजेक्ट है पहली बात यहाँ पे, और इसका जो टॉपिक हमारा रहने वाला है soyabeen का, soyabeen से हमें मिल्क बनाना है यहाँ पे, है ना। ये हमारा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक नया टॉपिक है। जो बच्चे इसको सिलेक्ट करते हैं वो एक तरह से समझ लीजिए एक यूनिक टॉपिक है, है ना, कॉमन टॉपिक नहीं है ये, तो आप इसको ले सकते हैं, एक अच्छा थीम है। तो देखिए, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो नॉर्मल मिल्क होता है वो फीमेल के अंदर जो मैमरी ग्लैंड्स होती हैं वहाँ से रिलीज़ होता है, और इसके अंदर काफ़ी सारी विटामिन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, शुगर्स, ये सारी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। और इसकी मेन जो हमारा मिल्क होता है ना, नेचुरल मिल्क जो हम बात करते हैं, मदर मिल्क ले लो या फिर आप काउ मिल्क ले लो, बफेलो मिल्क ले लो, इन सब के संग में एक प्रॉब्लम ये होती है कि जैसे ही आप इसको हाई टेम्परेचर पर रख देते हैं, like thirty five forty degree Celsius, तो ये आपका जो आ, मिल्क है ये इसके अंदर बैक्टीरिया आ जाता है और जिसकी वजह से ये फट जाता है, डीनेचर्ड हो जाता है। एंड आफ्टर सम टाइम वो जो बैक्टीरिया इसमें आता है that is called lactic acid, और ये जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होता है ये कन्वर्ट हो जा कर देता है इसको कर्ड के अंदर, है ना। तो अगर हम कोई एक ऐसा सोल्यूशन ढूंढें जिससे हम soyabeen से मिल्क बना सकें, क्योंकि soyabeen आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा एनरिच होता है प्रोटीन के लिए, बहुत प्रोटीन होता है इसके अंदर, और आपको काफ़ी सारी चीज़ें soyabeen के अंदर मिल जाती है। तो अब हम क्या करते हैं कि soyabeen का मिल्क बना के देखेंगे और ये देखेंगे कि अगर हम soyabeen के मिल्क के बाद अगर कर्ड बनाते हैं तो कौन सा कर्ड ज़्यादा बेटर है, कौन सा कितने टेम्परेचर पे मिल्क आपका डीनेचर्ड हुआ था, ये सारी बातें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे इस प्रोजेक्ट के अंदर। तो ये काफ़ी अच्छा टॉपिक है, इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, आप इसको चूज़ कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहें तो मैंने आपको और प्लेलिस्ट आप देख लीजिए, वहाँ जा कर के आपको काफ़ी सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। हम पूरे दस टॉपिक यहाँ डिस्कस करेंगे। आपको बच्चों जो भी अच्छा लगे वो आप अच्छे तैयार कर लेना, वाइवा अच्छे से तैयार कर लेना, क्वेश्चन क्योंकि आपके प्रोजेक्ट से पूछे जाते हैं, एक बार अच्छे से सुन लेना जो जो बातें मैंने बताई हैं, उसके ज़्यादा आपको और कुछ नहीं पूछेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम यहाँ पे देखते हैं प्रोजेक्ट में। सबसे पहले आप जो है ये इसका पेज नंबर वन देख लीजिए, आपके स्कूल का नेम आप यहाँ लिख देंगे, केमिस्ट्री प्रोजेक्ट वर्क आपका आ जाएगा, अपना ये लिख देना, रोल नंबर वगैरह सब कुछ इसमें। केमिस्ट्री प्रोजेक्ट है, नेम वगैरह आपका लिखना है यहाँ पे, देख लीजिए यहाँ पे। नेक्स्ट आप आएंगे certificate, that is most important. Certificate में आप आपका नाम, आप किसको सबमिट करना चाहते हैं, किस क्लास के हैं, आपके स्कूल का नेम, ये सारी बातें, आपका इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है वो यहाँ पे आपको मेंशन एक बार कर देना है। यहाँ पे आपके केमिस्ट्री टीचर के लिए सिग्नेचर के लिए जगह छोड़ेंगे, date, principal signature, external examiner आपका जो भी आएगा वाइवा लेने, उनके सिग्नेचर के लिए भी आप यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस यहाँ छोड़ देंगे।
Fourth page number is for the acknowledgement. Acknowledgement में आपको लिखना होता है कि ये प्रोजेक्ट आप क्यों सर्च, आपने क्यों ये प्रोजेक्ट को ही क्यों चूज़ किया और इसके अलावा आपने किस किस फ्रेंड की हेल्प से ये प्रोजेक्ट को आपने कंप्लीट किया है, उनका आप सारा नाम बता सकते हैं, किसने आपकी हेल्प की है। Google, Wikipedia, Telegram, Facebook, YouTube, जो भी आपने यूज़ किए हैं वो सारे आपको यहाँ पर मेंशन कर देने हैं। इसके बाद आप आएंगे नीचे, इसमें इंडेक्स में आएंगे तो इंडेक्स में आपको पेज नंबर फाइव ही हमारा चल रहा है, यहाँ से आप पेज नंबर भी देख लीजिए, ट्वेल्व पेजेस का है ये। इंडेक्स में आप लिखेंगे टॉपिक पहले, एक्नॉलेजमेंट, इंट्रोडक्शन, कॉजेज़ कौन से हैं फूड एडल्ट्रेशन में, कॉमन एडल्ट्रेंट्स कौन से, इफेक्ट ऑफ फूड, फिर adulteration, prevention of food, test for adulterant and bibliography the last, कहाँ कहाँ से आपने सर्च करके लिखा है। तो आप इंट्रोडक्शन में लिख देंगे वही कि जो हमारा मिल्क है वो हमको कहाँ से मिलता है, नेचुरल मिल्क जो ओपेक होता है और ये फीमेल की मैमरी ग्लैंड से हमको मिल जाता है, है ना। कैसा होता है, नेचुरल होता है, फीमेल की मैमरी ग्लैंड से ही हमको मिलता है मैमल्स के थ्रू। मैमल्स वो होते हैं जिनमें मैमरी ग्लैंड होती है। और जो नेचुरल मिल्क होता है उसके अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है, protein, carbohydrate, mineral, vitamin, fat, water और ये सारी चीज़ें इसके अंदर प्रेजेंट होती हैं। जो फ्रेश मिल्क होता है वो स्वीटेस्ट होता है और ये जो है thirty five to five degree Celsius, इसमें अगर हम और ऐड कर दें यहाँ तक ये टेम्परेचर झेल जाता है, बट इसके आगे फिर वो डीनेचर्ड हो जाता है, अपनी नेचुरलिटी ख़त्म कर देता है और वो दूध है आपका वो खट्टा हो जाता है, सौर हो जाता है। और इसमें क्या बन जाता है, एक बैक्टीरिया पड़ जाता है, जिसे हम बैक्टीरिया को क्या बोलते हैं, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, जो कि मिल्क को कन्वर्ट कर देता है लैक्टिक एसिड में और वो हो जाता है हमारा फॉर्मेशन, इससे कर्ड का फॉर्मेशन यहाँ पे हो जाता है। तो जो सॉलिड मास आपको इतने टेम्परेचर में मिलेगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, कर्ड हम लोग बोलते हैं। ये आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। इसके बाद इसमें अगर हम आ, soyabeen का क्यों बनाना चाहते हैं तो soyabeen भी देखिए यहाँ पे जो है soyabeen के बारे में लिखा है, इसका भी हम नेचुरल मिल्क की तरह बना सकते हैं क्योंकि इसमें भी आपका प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट वगैरह सब चीज़ें मिलती हैं। तो इसको भी हम लोग कैसे करेंगे कि soyabeen आपको थोड़ा सा लेना है, उसको आपको पानी में डाल के रख देना है, फिर उसको आप थोड़ा एक उसका पेस्ट बना करके उसको मिल्क में जो है आप उसका फिल्ट्रेट करके अलग से सेपरेट करके आप उसका मिल्क बना सकते हैं। तो ये सब कैसे करना है, ये एक्सपेरिमेंट यहाँ पे हम परफॉर्म करने वाले हैं। तो ये एक्सपेरिमेंट आप देखेंगे नीचे, यहाँ पे आपको यहाँ एक्सपेरिमेंट लिखना है, एम लिखेंगे, क्यों आप करना चाह रहे हैं, क्या कर रहे हैं यहाँ पे, ये सब लिखना है इसके एम में। रिक्वायरमेंट्स में beaker, pestle, mortar, glass rod, tripod stand, thermometer, muslin cloth, burner, soybean, buffalo milk, fresh curd, distil water, ये सब लिख देंगे आप। प्रोसीजर में वही आप लिखेंगे, सबसे पहले आपको soyabeen लेनी है एक सौ पचास ग्राम, उसको वाटर में डाल के डिप करना है, ट्वेंटी फोर आवर्स छोड़ देना है। इसके बाद आप इसको ग्राइंड कर लेंगे, एक कपड़े में बांध के रख देंगे, फिर उसको छान लेंगे thirty forty fifty degree Celsius पे। फिर आप इसको कंपैरिजन यहाँ पे करेंगे कि चालीस डिग्री पे, पचास डिग्री पे किस तरह का ये आपका कर्ड का फॉर्मेशन करता है, कितने टाइम तक ये आ, अपनी जो प्रॉपर्टी है रिटेन कर पा रहा है, ये आप कंपेयर कर लेंगे।
एंड आफ्टर that आप इसमें फिर इनका नॉर्मल मिल्क से कंपैरिजन बनाएंगे। तो यहाँ पे आपका जो रहेगा ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन में आपको एक टेबल ड्रॉ करनी रहेगी, type of milk, buffalo milk, soybean. इसमें आपने तीन बीकर लेंगे, वन टू थ्री बीकर, और सिमिलरली हम यहाँ पे भी तीन बीकर ही ले रहे हैं। अब यहाँ पे हम कंपैरिजन करेंगे thirty forty fifty degree Celsius पे सारे बीकर्स को, इसका वन, इसका वन, इसका टू, इसका टू, इसका थ्री, इसका थ्री, ऐसे कंपैरिजन आपको बनाना है। और आप देखते जाएंगे कि पहली बार में आपको क्वालिटी कर्ड की क्या मिली, उसका टेस्ट कैसा था ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे, फिर थर्टी डिग्री सेल्सियस पे। तो इस तरह से आपको परफॉर्म करना है और आप बता देंगे कि आपने जो soyabeen का मिल्क बनाया उसमें और आपका जो नेचुरल मिल्क है उसमें क्या डिफरेंस है, क्योंकि ऑफकोर्स soyabeen के अंदर प्रोटीन बहुत सारा होता है तो मिल्क में प्रोटीन तो आपको मिलेगा, बट फिर भी आप उसकी स्टेबिलिटीज़ वगैरह, स्ट्रक्चर, टेस्ट वगैरह सारी चीज़ें भी, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको मेंशन यहाँ पे करनी होती हैं। तो ये हमारा प्रोजेक्ट था soyabeen के लिए। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपकी Class twelve तक, उसके अलावा जे ई नीट तक आपकी हेल्प करते रहें। और thank you very much. Please subscribe the channel. If you like the video please share with your classmates, and if you want the P D F of this project so you can comment here. And thank you very much. अब नेक्स्ट वीडियो में हम इसका प्रोजेक्ट नंबर फाइव हम डिस्कस करेंगे जल्द ही। तो अगर आपको ये समझ नहीं आया हो तो आप इसके अलावा और भी जो टॉपिक्स हैं उनको आप देख सकते हैं, और इसको जब भी आपका प्रैक्टिकल हो तो थॉरली आप इसको एक बार पढ़ के ज़रूर जाइए ताकि आपसे वाइवा में कहीं से घुमा करके कुछ भी पूछ ले, आपका क्वेश्चन नहीं छूटे। आप सिर्फ या तो वीडियो को एक बार सिर्फ लास्ट में सुन लीजिएगा, इतने से भी आपका काम चल जाएगा। Thank you very much, good bye, all the very best for your board exam.